Hello students, welcome to outstandingeduction. तो आज के इस वीडियो क्लास में हम class 10th vastvik sankhya का vvi objective question का solution करेंगे, जो आपके और आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से बहुत ही हेल्पफुल है और आपके लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। जिस तरह से हम आपको क्वेश्चन को सॉल्व करना बताएंगे उसी तरह से, और हमारे पास अभी टारगेट का गाइड है, ठीक है, टारगेट का गाइड है यहाँ पे टोटल, और हमारे पास vastvik sankhya में से 100 प्लस vvi objective question है जो हम आपको बताएंगे। तो आपके vastvik sankhya में से vastvik sankhya में से एक भी ऐसा क्वेश्चन नहीं होगा जो कि आपके एग्जाम में छूट जाएगा, ठीक है। क्वेश्चन इसी तरीके से पूछेंगे, बस अंक चेंज रहेंगे, ले-, लेकिन क्वेश्चन बनाने का तरीका बिल्कुल इसी तरीके से रहेगा, क्वेश्चन पूछने का ढंग इसी तरीके से रहेगा। इसीलिए आप लोग वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा, वीडियो को स्किप करके मत देखिएगा, नहीं तो आपको कुछ भी समझ में नहीं आएगा। आप जानते हैं कि अगर आप एनसीईआरटी में जितने भी एक्सरसाइज है vastvik sankhya में से उसे आप सॉल्व किए होंगे, अगर आप objective question को सॉल्व करते होंगे तो फिर भी आपसे कोई ना कोई ऐसा क्वेश्चन होगा जो आपसे छूट जाएगा, जो कि आपको समझ में नहीं आ रहा है उसको क्वेश्चन किस तरीके से सॉल्व किया जाए, और वही क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आ जाते हैं और जिसे देखकर आप क्या हो जाते हैं, हड़बड़ा जाते हैं और आपका क्वेश्चन गलत हो जाता है। इसीलिए हम आपको एक एक क्वेश्चन को अच्छे तरीके से सॉल्व करके बताएंगे ताकि ताकि आपको एग्जाम में कोई भी प्रॉब्लम ना हो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। यहाँ पे हम 81 से क्वेश्चन को सॉल्व करना स्टार्ट करेंगे। वन से लेकर, 1 से लेकर 80 तक का क्वेश्चन आपकी पिछले वीडियो में सॉल्व हो चुका है, तो अगर आपने नहीं देखा है तो आप प्लीज़ आप शुरुआत से देखिए ताकि आपको अच्छे तरीके से सब कुछ समझ में आए, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं कि हमारा 81 का क्वेश्चन क्या है। तो यहाँ पे हमारा 81 क्वेश्चन है, दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक इनके महत्तम समावर्तक का 14 गुना है, तो लघुत्तम समावर्तक तथा महत्तम समावर्तक का जोड़ 600 है। यदि एक संख्या 280 है तो दूसरी संख्या क्या होगा। तो चलिए इसे हम सॉल्व करना अच्छे तरीके से सीख लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपके क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक। तो चलिए हम मान लेते हैं, क्या करेंगे, हम पहले मान लेते हैं कि क्योंकि हमें पता नहीं है कि लघुत्तम समावर्तक क्या है और महत्तम समावर्तक क्या है, तो हम लिखेंगे माना, माना लघुत्तम समावर्तक इक्वल एक्स मान लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे माने माना लघुत्तम समावर्तक इक्वल टू एक्स और मानेंगे, और हम मान लेते हैं महत्तम समावर्तक इक्वल टू वाई, ठीक है। और यहाँ पे आपके क्वेश्चन में कह रहा है कि दो संख्याओं का लघुत्तम समावर्तक इनके महत्तम समावर्तक के क्या है, 14 गुना है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पे मान लेंगे महत्तम समावर्तक 14 गुना है, इसका मतलब है कि x equal to आपका 14 वाई है, क्योंकि ये 14 गुना है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे लघुत्तम समावर्तक, फिर आपके क्वेश्चन में कह रहा है कि लघुत्तम समावर्तक तथा महत्तम समावर्तक का जोड़ 600 है और यदि एक संख्या 280 है तो दूसरी संख्या क्या होगा। तो यहाँ पे आपके लघुत्तम समावर्तक और महत्तम समावर्तक के जोड़ कितना दे रखा है, 600। तो यहाँ पे करेंगे x plus y equal to छः सौ, ठीक है। ये आपका यहाँ पे x plus y equal to छः सौ आ गया और x के जगह पे हम क्या करेंगे, चौदह वाई को रखेंगे। तो यहाँ पे रखेंगे चौदह y plus y equal to आपका आ गया छः सौ और यहाँ पे जब हम इसको ऐड करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा पंद्रह वाई और इस इक्वल टू में आ जाएगा छः सौ। अब यहाँ पे हम क्या करेंगे, इसको काट देंगे, पंद्रह चौके साठ और जीरो, तो y equal to आपके आगे हैं चालीस, ठीक है। यहाँ पे हम इसको क्या करते हैं, इसको हम फर्स्ट मान लेते हैं। अब हमें जो y का मान निकला है इसको हम क्या करेंगे, समीकरण फर्स्ट पे रख देते हैं। तो y का मान समीकरण फर्स्ट पर रखने पर, ठीक है। तो आपका समीकरण फर्स्ट है x बराबर चौदह वाई, तो x equal to चौदह और y के जगह पर हम क्या करेंगे, यहाँ पे लिखेंगे चालीस, ठीक है। तो x equal to आपका कितना आ गया, जीरो और चौदह चौके छप्पन। तो यहाँ पे x equal to आपके महत्तम आ गए हैं पाँच सौ, यहाँ पे देखिए ये लघुत्तम है, तो आपको लघुत्तम कितना आ गया है, आपका लघुत्तम आ गया है पाँच सौ साठ, ठीक है। महत्तम कितना आ गया है, यहाँ पे नौ सौ आ गया है आपका चालीस, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे आपके क्वेश्चन में कहा गया है यदि एक संख्या दो सौ अस्सी है तो दूसरी संख्या क्या होगा, ठीक है। तो अगर आपको एक संख्या दे दिया है और आपको महत्तम और लघुत्तम भी है तो आपको दूसरी संख्या निकालना होगा। तो आपको एक फॉर्मूला पता होगा कि दो संख्याओं का दो संख्याओं का गुणनफल, दो संख्याओं का दो संख्याओं का गुणनफल इक्वल टू एच सी एफ गुने एल सी एम, जिसे हम महत्तम गुने लघुत्तम कह सकते हैं, ठीक है। तो एच सी एफ गुने एल सी एम, तो यहाँ पे हमें दो संख्या क्या दे रखा है, तो आपको पता है कि इसमें से हमें एक संख्या दिया हुआ है, कितना दे रखा है, दो सौ अस्सी, और हमें दूसरी संख्या के बारे में पता नहीं है जिसे कि हमें निकालना होगा। तो हम लिखेंगे दो सौ अस्सी गुने दूसरी संख्या, क्या लिखेंगे, दूसरी संख्या। क्यों लिखेंगे, क्योंकि हमें दूसरी संख्या के बारे में मालूम नहीं है और हमें एच सी एफ और एल सी एम के बारे में मुझे पता है, ठीक है। तो आपको पता है कि यहाँ पे मौसो हमें कितना निकल के आ गया है, चालीस, ठीक है, और हमें लौसो कितना निकल के आ गया है, पाँच सौ साठ, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, दूसरी संख्या इक्वल टू लिखेंगे, दूसरी संख्या इक्वल टू चालीस गुने पाँच सौ साठ, और ये हमारा गुना में है तो यहाँ पे कहाँ आ जाएगा, नीचे में दो सौ अस्सी। तो यहाँ पे हमारा क्या हो जाएगा, जीरो से जीरो हमारा कट जाएगा और क्या बच गया आपका अट्ठाईस, तो अट्ठाईस दूनी छप्पन, और यहाँ पे चालीस को दो से गुना करने पर हमें आ जाएगा अस्सी, ठीक है। तो आपका जो आंसर निकला हुआ है वो है अस्सी। तो चलिए ऑप्शन में हम ढूंढते हैं।
तो यहाँ पे आपका 81 क्वेश्चन है, 81 का क्वेश्चन में आपको 80 निकला है, अभी आपने फाइंड किया है, तो 81 का राइट आंसर आपका बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपका 82 क्वेश्चन है, तेईस पॉइंट फोर थ्री के ऊपर में रेकरिंग को पी बाई क्यू के रूप में, जहाँ पी और क्यू पूर्णांक हो और क्यू बराबर नहीं हो जीरो, तो इसे आपको क्या करना है, इस संख्या को p by Q के रूप में आपको लिखना है, जिसे कि आप परिमेय संख्या के रूप में लिखना भी कह सकते हैं, ठीक है। तो चलिए इसे हम किस तरीके से p by Q के रूप में बदलेंगे वो सीख लेते हैं। तो यहाँ पे जो आपका संख्या है वो लिखते हैं। तो यहाँ पे संख्या है आपका तेईस पॉइंट फोर थ्री और इसके ऊपर में क्या है, रेकरिंग है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, तेईस, हाँ यहाँ पे लिखेंगे फोर थ्री और जितने भी अंक के ऊपर में आपको रेकरिंग दिखाई दे रहा है उतने आपको नीचे में क्या करना है, नौ देना है। तो यहाँ पे दो अंक के ऊपर में रेकरिंग था इसलिए हमने नीचे में दो नौ दिया है, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, अब इधर देखिए दशमलव से पहले कितने अंक हैं, एक दो, ठीक है। दशमलव के बाद कितना संख्या है, दो, जिसके ऊपर में रेकरिंग नहीं है वो संख्या कितना है, तो दो है, ठीक है। तो क्या करेंगे, यहाँ पे तेईस है, इसको क्या करेंगे, इसमें से इस तेईस को घटा देंगे, तो यहाँ पे आ जाएगा जीरो और यहाँ पे हो जाएगा टू और यहाँ पे आ जाएगा तेईस, तो तेईस सौ बीस अपॉन में क्या आ जाएगा, निन्यानवे, ठीक है। तो अब इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, आपका राइट आंसर यहाँ पे ए हो जाएगा, 82 का राइट आंसर आपका ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन 83 क्वेश्चन पे। यहाँ पे है x का पावर n plus one का एक गुणांक x plus one है, तो सिर्फ तभी क्या होगा, n एक हमारा विषम पूर्णांक होगा। ये क्वेश्चन हम आपके पिछले के वीडियो में बता चुके हैं, इसीलिए यहाँ पे हम आपको विस्तार से नहीं बताएंगे, ठीक है। अब आइए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन। यहाँ पे 83 का राइट आंसर आपका बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। x का पावर n plus one का गुणांक क्या है, x plus one. आपको पता है कि सम संख्या का हमारा जो यहाँ पे व्यापक रूप होता है वो होता है टू एम और विषम संख्या का टू एम प्लस वन है। तो यहाँ पे हम एम की जगह पर कुछ भी लिख सकते हैं, एक्स वाई जेड कुछ भी लिख सकते हैं, और यहाँ पे प्लस वन सभी विषम पूर्णांक में होगा ही। यहाँ पे ध्यान में रखिएगा किसी भी संख्या में अगर प्लस वन है जुड़ा हुआ तो वो हमारा एक विषम पूर्णांक ही होगा, ठीक है। तो 83 का राइट आंसर आपका बी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब आइए चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन पे। यहाँ पे है सिक्स एक्स का पावर फोर वाई तथा बारह एक्स वाई का महत्तम समापवर्तक क्या होगा। तो चलिए इसे हम अच्छे तरीके से आपको सॉल्व करके बताते हैं। तो यहाँ पे आपका क्वेश्चन है छः एक्स का पावर फोर वाई और क्या है तथा बारह एक्स वाई, क्या है बारह एक्स वाई, ये आपका क्वेश्चन है। तो हम क्या करेंगे, किस तरीके से इसको महत्तम समावर्तक निकालेंगे, तो चलिए ध्यान से देखते हैं। तो छः के पावर एक्स के पावर फोर वाई, तो क्या हम इसे इस तरीके से लिख सकते हैं, थ्री एक्स गुने एक्स।
गुने वाई। इसे हम इस तरीके से लिख सकते हैं, तो बिल्कुल लिख सकते हैं। यहाँ पे है बारह एक्स वाई, तो क्या हम इसे इस तरीके से लिख सकते हैं, टू गुने टू गुने थ्री गुने एक्स गुने वाई, क्योंकि फिर से गुना करने पर हमारा वही आ जाएगा। तो आप जानते हैं अगर आप अभाज्य गुणनखंड से महत्तम समावर्तक बनाए होंगे तो आपको समझने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी। अगर आप नहीं भी बनाए हैं तो इसमें हम आपको अच्छे से बताएंगे। तो यहाँ पे देखिए, सबसे पहले हम देखेंगे हमारा x और x दोनों मैच कर रहा है, तो यहाँ पर हम लिखेंगे x। हमारा y y दोनों में मिल रहा है तो यहाँ पे लिखेंगे y। अब देखिए ये तीन और ये तीन मिल रहा है तो यहाँ पर लिखेंगे तीन। अब हमारा कोई भी ऐसा संख्या नहीं है जो इन दोनों में मैच करे, कोई भी ऐसा संख्या नहीं है, तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे हो जाएगा x गुने y, x गुने y क्या है, x गुने y गुने थ्री, ठीक है। इसको आप क्या करेंगे, इसको हम गुणा करेंगे। तो यहाँ पे देखिए थ्री आ गया है, यहाँ पे, यहाँ पे देखिए हमारा दो तीन छः छः होता है तो यहाँ पे दो भी आएगा, तो फिर हमारा दो दो मैच कर गया, तो यहाँ पे क्या आ जाएगा टू। तो यहाँ पे हम गुना करेंगे तो ये हमारा हो जाएगा सिक्स एक्स वाई। इस, इस तरीके से ही हम महत्तम समावर्तक निकालते हैं अभाज्य गुणनखंड में, और लघुत्तम समावर्तक भी हम आपको आगे बताएंगे किस तरीके से हम निकालेंगे अभाज्य गुणनखंड से, ठीक है। तो आपका राइट आंसर यहाँ पे आ गया है सिक्स एक्स वाई, ठीक है। तो चलिए इसे हम ऑप्शन में ढूंढ लेते हैं। तो यहाँ पे आपका 84 का राइट आंसर हो जाएगा, यहाँ पे देखिए 84 का राइट आंसर आपका डी हो जाएगा सिक्स एक्स वाई, जो कि अभी आपने फाइंड किया है। अब आइए हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन 85 क्वेश्चन पे। यहाँ पे है रूट दस गुने रूट पंद्रह बराबर है, तो यहाँ पे क्या होगा, दस और पंद्रह को गुना करेंगे तो कितना आ जाएगा, आपका आ जाएगा डेढ़ सौ। कितना आएगा, डेढ़ सौ, और ये हमारा रह जाएगा रूट में, तो रूट दस गुने रूट पंद्रह, तो यहाँ पे रूट में ही गुना होगा, तो यहाँ पे आ जाएगा डेढ़ सौ, और इसको क्या करेंगे हम, अभाज्य गुणनखंड कर लेंगे डेढ़ सौ का, ठीक है। तो यहाँ पे दो से जाएगा तो दो सत्ते चौदह, और यहाँ पे दो पंचे दस, यहाँ फिर फिर तीन से जाएगा, तीन दूनी छः, और यहाँ पे आ जाएगा तीन पंचे पंद्रह, फिर यहाँ पे पाँच से जाएगा तो पच्चीस पच्चीस, और यहाँ पे पाँच एकन पाँच। हम इसके रूट एक सौ पचास है तो एक सौ पचास की जगह पर हम लिख सकते हैं दो गुने थ्री गुने फाइव गुने फाइव, ठीक है। अब यहाँ पे हमारा फाइव का जोड़ा लग रहा है तो ये हमारा रूट से बाहर निकल जाएगा और ये दोनों रूट में अटका रह जाएगा, तो यहाँ पे हो जाएगा दो गुने तीन, तो यहाँ पे फाइव रूट क्या आ गया सिक्स, ठीक है। तो आपका आंसर क्या हो जाएगा फाइव रूट सिक्स, ठीक है। तो चलिए इसे ऑप्शन में हम ढूंढ लेते हैं, ठीक है।
तो यहाँ पे 85 का राइट आंसर आपका हो जाएगा ए फाइव रूट सिक्स, जो कि अभी आपने फाइंड किया है। अब आइए हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन 86 क्वेश्चन पे। यहाँ पे है three plus root three into three minus root तीन एक परिमेय संख्या है। तो चलिए इसे हम अच्छे तरीके से सॉल्व करके आपको बताते हैं। तो यहाँ पे है थ्री प्लस रूट थ्री और यहाँ पे है थ्री माइनस रूट थ्री, और ये संख्या हमें कह रहा है कि ये परिमेय संख्या है या नहीं है। तो देखिए आप इसे ध्यान से देखिए, ये ए, ये हमारा ए है और ये हमारा बी है। तो A plus B into A minus B की जैसा लग रहा है आपको, हाँ। तो अब बताइए कि A plus B into A minus B इसके बराबर क्या फॉर्मूला होता है, ए स्क्वायर माइनस के बी स्क्वायर, ठीक है। तो ए की जगह पर हमारा तीन है और बी की जगह पे रूट थ्री है, तो यही फॉर्मूला का हम यूज करेंगे। तो यहाँ पे आ जाएगा तीन का स्क्वायर और फॉर्मूला में है माइनस, तो यहाँ पे आ जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर। तो देखिए तीन को हम स्क्वायर करेंगे तो आ जाएगा नाइन और रूट थ्री के स्क्वायर करेंगे तो रूट से रूट हमारा कैंसिल हो जाएगा और यहाँ पे बच जाएगा थ्री। तो नाइन में से थ्री गया तो कितना आ गया आपका, सिक्स आ गया। अब देखिए सिक्स को क्या हम पी बाई क्यू के रूप में बदल सकते हैं? बिल्कुल, क्योंकि सिक्स के नीचे में कुछ भी नहीं है तो एक है और ये हमारा आ जाएगा पी बाई क्यू। तो जो पी बाई क्यू के रूप में आ गया वो हमारा परिमेय संख्या हो जाता है। तो यहाँ पे आपके क्वेश्चन में है एटी सिक्स में क्या ये एक परिमेय संख्या है? तो हाँ बिल्कुल है। तो एटी सिक्स का राइट आंसर आपका ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा। अब आइए हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन 87 क्वेश्चन पे। यहाँ पे है 1.34 को परिमेय संख्या के रूप में लिखिए। तो चलिए इसे हम अच्छे तरीके से सॉल्व करते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे आपके क्वेश्चन में है 1.34 को पी बाई क्यू के रूप में बदलना है, ओके। तो यहाँ पे दशमलव को हम काटेंगे और यहाँ पे देखिए दशमलव के काटने के बाद हम लिखते हैं एक और दशमलव के बाद कितने संख्या है चलिए हम गिन लेते हैं, एक दो, दो संख्या है तो इसका मतलब है कि हम यहाँ पे दो जीरो बिठाएंगे। क्या ये हमारा कट जाएगा? तो हाँ बिल्कुल कटेगा। किससे कटेगा? दो से कटेगा। तो यहाँ पे हो जाएगा दो पंचे दस, यहाँ पे आ जाएगा जीरो और यहाँ पे काटेंगे तो दो छक्के बारह और यहाँ पे एक चार तो दो सत्ते चौदह। यहाँ पे आपका आ गया कितना, सड़सठ बट्टा पचास, ठीक है। तो चलिए इसे हम ऑप्शन में ढूंढ लेते हैं। यहाँ पे आपके क्वेश्चन में है 87 का क्वेश्चन में यहाँ पे आपका बी राइट आंसर हो जाएगा जो कि अभी आपने फाइंड किया, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन 88 क्वेश्चन पे। क्या सभी vastvik sankhya, क्या सभी वास्तविक संख्याएं एक परिमेय संख्या है? तो नहीं, बिल्कुल नहीं है। क्यों? क्योंकि हमारा vastvik sankhya में सभी संख्या आते हैं, इसका मतलब है कि वो अपरिमेय संख्या भी आते हैं, इसलिए हमारा अपरिमेय संख्या कभी भी एक परिमेय संख्या नहीं हो सकता है, इसीलिए vastvik sankhya हमारा परिमेय संख्या नहीं होगा, ठीक है। तो 88 का राइट आंसर आपका ए बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं अपने 89 क्वेश्चन पे। यहाँ पे है 0.23 के ऊपर में रिकरिंग को परिमेय संख्या के रूप में लिखिए। तो चलिए 89 क्वेश्चन को हम अच्छे तरीके से सॉल्व कर लेते हैं, ठीक है।
तो आपके 89 क्वेश्चन है जीरो पॉइंट तेईस, जीरो पॉइंट तेईस के ऊपर में रेकरिंग है, इसको आपको पी बाई क्यू के रूप में बदलना है। देखिए जितने भी संख्या के ऊपर में रेकरिंग है, सबसे पहले हम क्या करते हैं, उतने ही संख्या हम, उतना ही नौ हम क्या करते हैं, नीचे में दे देते हैं। अब बात रही यहाँ पे घटाने की, तो देखिए दशमलव से पहले कोई भी ऐसा अंक नहीं, जीरो है, जीरो को घटाएंगे, जीरो को घटाने पर हमें तेईस ही आएगा, इसलिए आपका राइट आंसर हो जाएगा तेईस बट्टा निन्यानवे। तो चलिए इसे ऑप्शन में ढूंढते हैं। तो यहाँ पे 89 का राइट आंसर आपका भी 89 करेक्ट भी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। अब आइए हम चलते हैं अपने 90 क्वेश्चन पे। यहाँ पे है दो संख्या का गुणनफल क्या होगा। तो देखिए आपको पता है कि अभी आपको हमने फॉर्मूला बताया है कि दो संख्या का गुणनफल इक्वल टू होता है एच सी एफ गुने एल सी एम, ठीक है। तो कभी-कभी आपके फॉर्मूला पूछ दिए जाते हैं आपसे, इसीलिए आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आपने फॉर्मूला याद नहीं किए हैं तो फॉर्मूला को अच्छे तरीके से याद कर लीजिए, ताकि आपको कोई भी क्वेश्चन बनाने में प्रॉब्लम ना हो और आप अपने एग्जाम में मैथ में अच्छे से अच्छे मार्क ले पाएँ। इसीलिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है कि आप लोगों को अपना फॉर्मूला याद कर लेना, ठीक है, चाहे वो किसी भी क्वेश्चन में आए, ठीक है, चाहे आपको मैथ में किसी भी हो, चाहे वो त्रिकोणमिति हो, चाहे वो समांतर श्रेणी हो, फॉर्मूला आपको याद कर लेना है, ठीक है। ध्यान से आप लोग फॉर्मूला याद कर लीजिएगा। यहाँ पे 90 का राइट आंसर आपका सी बिल्कुल करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो अगर आपको क्वेश्चन समझ में आए, अगर आपको वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा। अगर आप हमारे चैनल पर नए आए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। Thanks for watching this video.